हेलो दोस्तों, आज हम I am Groot series का एक्सप्लेनेशन करेंगे, जिसमें मात्र पाँच एपिसोड हैं और प्रत्येक एपिसोड लगभग दो से तीन मिनट के हैं। इस सीरीज़ की story Guardians of Galaxy volume one से शुरू होती है, जहां पर बड़ा ग्रूट अपने सभी दोस्तों को बचाते हुए मारा जाता है। उसके बाद रॉकेट ग्रूट के शरीर का एक भाग गमले में शिफ्ट कर देता है, जिससे ग्रूट धीरे धीरे बड़ा होने लगता है और यहीं से पहले एपिसोड की शुरुआत होती है। इस कहानी में हमें सबसे पहले बेबी ग्रूट दिखाया जाता है, जो इस वक्त छोटे से पॉट में होता है और शिप में रखे एडवांस रोबोट उसको पानी दे रहे होते हैं, उसका देखभाल कर रहे होते हैं और अच्छे से ख्याल रख रहे होते हैं। लेकिन हमारे क्यूट बेबी ग्रूट को पानी नहीं बल्कि चीटूज पसंद है, जिसे खाकर वह जैसे मोटा होता है तभी पॉट थोड़ा सा टूट जाता है। अब एडवांस रोबोट उसके स्थान पर एक बड़ा गमला लाकर रख देते हैं, लेकिन उनकी इस हरकत को बेबी ग्रूट बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है और इसी कारण वह बड़े गमले को नीचे गिराने की भरपूर कोशिश करता है। कभी वह अपने हाथों को लंबा करके उसे गिराने की कोशिश करता है तो कभी उसको धकेल कर गिराने की कोशिश करता है। बेचारा ग्रूट फिर भी उसको नीचे गिरा नहीं पाता है। एक बार तो उसको गिराने के चक्कर में खुद को लपेट लेता है। यह सब हरकत करते समय वह बड़ा ही क्यूट और मासूम लगता है। आखिरकार लाख कोशिश करने के बाद एक बार वह इस गमले को गिराने में सफल हो जाता है, परंतु वह खुद भी गिर जाता है और ग्रूट का पॉट भी टूट जाता है। इसके बाद वह चलने की कोशिश करता है, छोटे बच्चों की तरह वह गिरता है, उठता है और फिर गिरता है। इस तरह वह जल्दी ही दौड़ने लगता है और फिर वह बड़े गमले के पेड़ को अपना फ्रेंड बना लेता है और उसे भी चीटूज खिलाता है। और यहीं पे पहला एपिसोड ख़त्म होता है और दूसरा एपिसोड चालू होता है, जहाँ पर हमें ग्रूट एक रेगिस्तानी जगह पर दिखाया जाता है। वहाँ पर ग्रूट एक बड़े पेड़ पर खेल रहा होता है। तभी उसके दिमाग में एक आइडिया आता है और वह वहाँ पर रखी छोटी छोटी से एक लकड़ी का घर बना लेता है। तभी वहाँ पर एक एलियन बर्ड आकर उसके साथ मस्ती करने लगती है, पर बेबी ग्रूट को बहुत गुस्सा आता है। वह उससे भगाने की कोशिश करता है, पर वह एलियन बर्ड को भगा नहीं पाता है और नीचे गिर जाता है। तभी एक बड़ी चील आकर उस एलियन बर्ड को उठाकर ले जाती है और इसी दौरान ग्रूट का बनाया हुआ ट्री हाउस बर्बाद हो जाता है। यह देख बेबी ग्रूट को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है, पर वह बच्चा होने की वजह से कुछ कर भी नहीं सकता था। थक हार कर वह वहीं पर सो जाता है। जब वह जागता है तो वहीं पास में पड़े पत्थर पर उसकी नज़र जाती है और जब वह पत्थर को वहाँ से हटाता है तो वहाँ पर उसे छोटे छोटे एलियन क्रीचर दिखाई पड़ते हैं। इनके सामने ग्रूट बहुत बड़ा था। उसके पैर रखने की कंपन इनके लिए भूकंप के समान था। ग्रूट की आवाज़ की रफ्तार इनके लिए आंधी के समान थी। तभी ग्रूट इनकी तरफ छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा फेंकता है तो ऐसा लगता है जैसे इनकी तरफ कोई बहुत बड़ा पेड़ गिर रहा हो। और ग्रूट इनके साथ खूब मजाक मस्ती करता है और वह बहुत खुश दिखाई पड़ता है।
तभी इन छोटे क्रीचर को गुस्सा आ जाता है और वे उस पर फायरिंग कर देते हैं और फायरिंग की डर की वजह से उसके शरीर से एक पत्ता टूटकर अलग हो जाता है, जो छोटे छोटे क्रीचर के सामने आकर गिरता है और वे लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि वो उनका फेवरेट खाना होता है। यह देख ग्रूट के दिमाग में एक आइडिया आता है और वह बगल के पेड़ से और भी पत्ते लाकर उनको देने लगता है। जैसे ही ग्रूट पत्ते लाकर उनके पास पहुंचता है तो ग्रूट का पैर छोटे छोटे एलियन की सिविलाइजेशन पर पड़ जाता है और सब के सब बेचारे मारे जाते हैं और उनका सिविलाइजेशन पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। लेकिन कुछ समय बाद हम देखते हैं कि छोटे क्रीचर अभी भी ज़िंदा होते हैं और यहीं पे दूसरा एपिसोड ख़त्म हो जाता है और तीसरा एपिसोड शुरू होता है। राकेट के शिप पर बेबी ग्रूट आराम से सो रहा था, तभी उसे शिप पर किसी के होने की आहट होती है। ग्रूट उसे ढूंढने के लिए बाहर जाता है। टॉर्च उसके पास होती नहीं है, इसलिए वह स्मार्ट वॉच को ही हेड टॉर्च बनाकर उसको ढूंढने निकल पड़ता है। लेकिन काफ़ी ढूंढने के बावजूद भी उसे उस शिप पर कोई नहीं मिलता है। तभी वह कमोड पर बैठकर एक कॉमिक्स पढ़ने लगता है जिसमें थेनोस का जिक्र होता है। वहाँ से निकलते वक्त उसे महसूस होता है कि कोई यहाँ ज़रूर था और वह जब अपनी मुंडी को मुड़ाकर पीछे देखता है तो वहाँ पर लिक्विड फॉर्म में एक creature same to same baby Groot जैसा ही होता है। वह क्रीचर भी अपने आप को ग्रूट ही बताता है, अपने आप को साबित करने के लिए कि असली ग्रूट कौन है। उनके बीच एक डांस मुकाबला होता है। डांस के दौरान वह क्रीचर एक बार ऑक्टोपस बन जाता है। ग्रूट सोच में पड़ जाता है कि यह कौन है। अब इन दोनों के बीच में गर्मा गर्मी हो जाती है। डांस के दौरान ग्रूट उस क्रीचर को अपना दोस्त बना लेता है, जिसके बाद ग्रूट उसे घुमाता हुआ दरवाजे के पास ले आता है और एक बटन दबाकर उस क्रीचर को शिप से बाहर फेंक देता है। और फिर ग्रूट बोलता है I am Groot, जिसका मतलब होता है कि मेरी जगह कोई और नहीं ले सकता है। यह एपिसोड बहुत छोटा होता है और एपिसोड तीसरा यहीं पे ख़त्म हो जाता है। इसके बाद एपिसोड चौथा शुरू होता है, जहां पर हम यह देख के तो पहले उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि उसे अपने शरीर पर पत्ते बिल्कुल पसंद नहीं होते हैं। लेकिन थोड़ी सी नोक झोंक के बाद जब वह अपने पत्ते से अपने और यहीं पे चौथा एपिसोड ख़त्म होता है। इसके बाद नंबर आता है पांचवा और लास्ट एपिसोड की। यहाँ पर दिखाया जाता है ग्रूट एक स्कूल बैग लेकर रॉकेट के प्लेन में इधर उधर टहल रहा होता है। ऐसा लग रहा था कि जैसे ग्रूट स्कूल के लिए निकल रहा हो, लेकिन उसके दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। वह अपने करीबी लोगों के लिए कुछ खास बनाना चाह रहा था, इसलिए वह कभी किसी बुक में से पन्ने निकाल लेता है तो किसी कैसेट में से रील निकाल लेता है। यहाँ तक कि वह डेस्क का साबुन और शैम्पू भी चुरा लेता है और वह रॉकेट का पूंछ भी काट लेता है। और इस क्रम के पीछे ग्रूट का मकसद था एक पेंटिंग बनाना, और इस पेंटिंग में वह शाइनिंग और स्पार्कल लाने के लिए ग्रूट उस शिप में एक बहुत बड़ा धमाका करता है जिससे उस शिप में एक बहुत बड़ा छेद हो जाता है। यह शिप रॉकेट का बहुत पसंदीदा होता है, इसलिए जैसे ही धमाका होता है तभी रॉकेट भी वहां पर आ जाता है और जैसे ही यह सब देखता है तो ग्रूट पर चिल्लाने लगता है। तभी ग्रूट उसे अपनी बनाई हुई पेंटिंग देता है, जिसमें गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी का सीन होता है, जिसमें बड़ा ग्रूट सबकी जान बचा रहा होता है। यह देख रॉकेट का गुस्सा शांत हो जाता है और वह बहुत ही इमोशनल हो जाता है। तभी जहां पर जहाज में छेद हुआ था उससे आने वाली हवा रॉकेट को अपनी तरफ खींच लेती है। तब ग्रूट अपने हाथ को लंबा करके रॉकेट को बचा लेता है और इसी के साथ यह शानदार एपिसोड भी यहीं पे ख़त्म हो जाता है।
कोई नहीं ले।